इस साल एजुकेशन सिस्टम में कोरोना की वजह से बहुत सारा बदलाव आ रहा है, आपको दिख ही रहा होगा यार। उसी में से कुछ बदलाव हो सकता है WBJEE की काउंसलिंग में भी आए। आज का वीडियो उसके के ऊपर है, क्या decentralized counselling इस साल काउंसलिंग में होगा कि नहीं होगा। So hi guys, Vivek this side and watching Educative VK. So अगर चैनल पे नया हो तो सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। याद से मेरे दोस्त एकदम सब्सक्राइब कर दिया करो यार, क्यों लेट करते हो। ठीक है, आपको ऐसे ही अच्छा अच्छा अपडेट्स और एग्जाम से रिलेटेड एग्जाम्स का अपडेट्स मिलता ही रहता है इस चैनल पे। तो चलो बात यहाँ ये आता है कि decentralized counselling इस साल होगा कि नहीं होगा। बहुत बच्चों का डाउट है, कमेंट भी आ रहा था अगले वाला जो वीडियो मैंने बताया था एक्शन वाला में। अब देखो बात यहाँ क्या आता है, सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं decentralized counselling क्या होता है। बच्चों को बहुत सारे को पता नहीं होगा जो नए हैं या तो अभी फ्रेशर हैं। तो देखो decentralized counselling उसको बोलते हैं। काउंसलिंग का मेनली WBJEE का थ्री राउंड्स होता है, first round, second round, third round, fourth round भी होता है, उसी को बोलते हैं decentralized counselling. ये राउंड ई काउंसलिंग से अलग होता है, जो काउंसलिंग होता है उससे थोड़ा सा अलग होता है। इसमें क्या होता है, इसमें डायरेक्टली रैंक के बेसिस पे आपको कॉलेज पे एडमिशन फिक्स मिल जाता है। और मेनली ये कौन कराता है, ये सिर्फ गवर्नमेंट कॉलेजेस ही करा सकते हैं, उसके सिवाय और कोई नहीं करा सकता, सिर्फ गवर्नमेंट कॉलेजेस। ये ध्यान में रखना। जेई हो गया, मैकाउट हो गया, जितना भी यूनिवर्सिटीज और कॉलेज जलपाईगुड़ी सब। अब यहाँ होता क्या है, आपको देखो बगल में स्क्रीन में दिखेगा लास्ट ईयर का जेयू का, जादवपुर यूनिवर्सिटी का आपको पीडीएफ मिल रहा होगा ना, decentralized counselling का दिख रहा होगा। इसमें देखो टेन थाउजेंड तक बोला गया था जीएमआर रैंक आ सकते हैं। तो जब सीट वैकेंट हो जाता है, मेन मुद्दा यही है, सीट वैकेंट हो जाता है गवर्नमेंट कॉलेज पे, तो सरकार बोलती है कि चलो यार decentralized counselling करवाते हैं, जो पहले आया रैंक वाला, जो अच्छा रैंक वाला उसे कॉलेज दे देंगे। सो डायरेक्ट कॉलेज मिलता है, उसी को बोलते हैं हम लोग decentralized counselling. इसका नोटिफिकेशन अगले साल, उससे पहले से भी wbjee देने लग गया था, पहले नहीं था, जब मैंने दिया था उस समय नहीं था, उसके बाद से ये इम्प्लीमेंट हुआ और wbjee ऑफिशियली ये कराने लग गया। ठीक है, पहले कॉलेज में इंडिविजुअल होता था, बट अब wbjee खुद नोटिस दे देता है और कॉलेजेस में आपको नज़र रखनी पड़ती है। तो ये decentralized counselling क्लियर है अपने को, नहीं है तो डाउट कमेंट करना, फिर बताएंगे अच्छा से। अब यहाँ बात क्या आता है, थोड़ा सा एक डेटा को नज़र देखते हैं, थोड़ा सा ध्यान देना कि 2019 में हम लोग का जो WBJEE था वो कब हुआ था, मई में हुआ था। मैं बहुत लेट था, इसके वजह से देखो अगले साल thirty two thousand seven hundred seats था WBJEE में, जिसमें से इतने जो थे वो वैकेंट रह गए थे, वैकेंट रह गए थे। देखो आपको आर्टिकल बगल में दिखेगा, तो आर्टिकल बगल में दिख रहा होगा यार, यहाँ पे क्या सिक्सटी परसेंट engineering seats are vacant. अगले साल WBJEE का डेटा है 2019 का, 22,175 सीट वैकेंट थे 32,700 से, 60% वैकेंट। देखो कोई भी एग्ज़ाम कराते हैं WBJEE में कॉलेजेस पार्टिसिपेट इसलिए करते हैं क्योंकि उन्हें अच्छा कॉलेज में सारा फुलफिल हो जाए। जब WBJEE कॉलेज में प्रोवाइड करा नहीं पाएगा कैंडिडेट्स को तो वो एक बहुत बड़ा चैलेंज हो जाएगा, तब WBJEE के ऊपर किसी का भरोसा नहीं रहेगा कोई भी कॉलेज का, ठीक है ना, वो हट सकते हैं। जैसे कि आपको पता होगा I S T Shibpur पहले WBJEE में था बट अब हट चुका है, पहले बहुत पहले ही हट चुका है, जेईई मेन से वो आता है। सो ऐसे ही बहुत सारे कॉलेज जे यू वगैरह भी कोई ठीक है, हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। सो WBJEE को एक मेजरेबल स्टेप लेना है और वो कोविड जो अभी चल रहा है, जो हमारा कोविड अभी चल रहा है, जो सिचुएशन, इसको ये छोड़ना नहीं चाहता है मैनेजमेंट WBJEE का। अब हुआ क्या, देखो टॉय का आर्टिकल आप सबको दिखा होगा, अगले वाले वीडियो में बहुत सारा कमेंट आया था टॉय का आर्टिकल पे, ठीक है ना, भैया ये आर्टिकल देखिए अगस्त में रिजल्ट आ जाएगा। तो फर्स्ट क्लियर कर दिया यार, वहाँ अगस्त में लाइकली टू भी बोला गया है, कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं, हम यहाँ ऑफिशियल स्टेटमेंट की बात कर रहे थे, ठीक है सर, मुझ पर ब्लेम मत डालो, ठीक है, मुझे पता नहीं, मुझे पता है। अब इस स्टेटमेंट को थोड़ा ध्यान से पढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। चलो स्टार्टिंग में ही आपको दिख रहा होगा यार, West Bengal students can't block engineering seats any more. What it means? It means that अब WBJEE एक स्टेप उठाएगा जिससे कि ब्लॉकिंग अब जो था पहले ब्लॉक हो जाता था, ब्लॉक के मतलब आप अब चलो थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देते हैं। जो काउंसलिंग में हम मान लो राउंड वन पे रहते थे, यहाँ पे मुझे कोई सीट मिला, अब हमको या तो अपग्रेड करना रहता था या तो फिक्स करना रहता था, दोनों में से कोई एक होता था ना। सो अपग्रेड करो या तो फिक्स करो, सीट तो आपका ये वाला एक्वायर्ड रहता है ना, ये एक्वायर्ड रहता है मीन्स ये ब्लॉक रहता है। अब क्या होता है कि अगर इस जो जिसका रैंक बहुत हाई है वो तो जानता है उसे सीट मिलेगा ही अच्छा, अब वो आगे ना आगे जाता है वो सीट भी ब्लॉक रखता है। इससे क्या होता है, इसके जो पीछे वाले जो रैंक है, जो डिक्रीज्ड रैंक होल्डर है, उनको सीट ये मिल नहीं पाता बिकॉज ये तो पहले से ब्लॉक है। अगर जब ये जाएगा तब इसे मिलने का चांसेस होगा, ठीक है। और ऐसा हुआ कि अगर ये गया इसमें और फिर यहाँ से लेफ्ट आउट कर गया, किसी कोई और अच्छा कॉलेज या कहीं और पे मिल गया, WBJEE छोड़कर कहीं और पे मिल गया, आई आई टीज़ मिल गया, कुछ भी हो, तब तो इस सीट का बेचारा, इस बच्चे का तो सीट यहाँ पे ख़त्म हो गया। इससे क्या हुआ ना, ये सीट लिया ना इसे मिला और सीट हो गया वैकेंट। सो इसी की वजह से ये जो काउंसलिंग प्रोसेस है इसमें थोड़ा सा चेंजेस आने वाला है इस साल। इस साल क्या हुआ है, अब आगे आर्टिकल को पढ़ते हैं हम लोग। अगर अगले आर्टिकल में देखेंगे तो the counselling of the engineering seats across all take this this this, यहाँ पे नहीं, यहाँ इंपॉर्टेंट बात ये है, देखो आपको स्क्रीन में दिखेगा, if they do not accept the seat offered based on their rank they will have to exit the round and re-enter the next cycle of counseling. This has been done to ensure there is not lower number of vacancies. अब क्या हुआ है, देखो कोविड के चलते सबको पता है कि वेस्ट बंगाल के जो स्टूडेंट्स हैं वो छोड़कर कहीं जा नहीं सकते हैं क्योंकि कोविड है। सब प्रेफर करें कि यहीं पे कॉलेज मिले हमें। अब स्टेट ये चाहती है कि सब जो बच्चे हैं यहाँ उनको यहीं रहना चाहिए। उसके लिए वो क्या करेगी, वो जो सीट वैकेंट, जो अपग्रेड वाला ऑप्शन उसमें चेंजेस आ सकता है। या तो आपको यहाँ लेना पड़ेगा सीट, कंफर्म कर लो हाँ मुझे ये चाहिए, वरना आपको ये लेफ्ट आउट करके नेक्स्ट राउंड में फिर से री एंटर करना पड़ेगा। ठीक है, ये हो सकता है, वही बोला जा रहा है। ऐसे क्या होगा, ये जो सीट वैकेंट होगा, मान लो कोई बहुत हायर रैंक वाला उसे अच्छा कॉलेज नहीं मिला, वो चाहता है और अच्छा कॉलेज मिलने का, तो वो सीट अगर हटा देगा और नेक्स्ट राउंड में जाता है तो जो जो ये लो वाला रैंक वाला था वो इसके जगह आ जाएगा, उसे सीट मिल जाएगा, तो ये अवेलेबिलिटी सीट का बढ़ा देगा। ठीक, क्योंकि मैक्सिमम बच्चे इसलिए छोड़ देते क्योंकि बहुत टाइम लगता है, टाइम की वजह से सीट यहाँ पे छूट जाता है। टाइम ज़्यादा लगेगा तो बहुत सारे कॉलेजेस हैं जहाँ पे और भी डेडलाइंस हैं, तो ये छोड़ के वहाँ चल जाएंगे सब बच्चे। तो इसीलिए इसके लिए जल्दी जल्दी ख़त्म करने के लिए ये चीज़ कराना पड़ रहा है, जैसे कि स्टूडेंट भी यहाँ रह जाए और कोई जाए भी नहीं कहीं छोड़ के, और इनका जो फिलअप है, जो अगला बार जो ये वैकेंसी हुआ था इसको ओवरकम कर पाए, कम से कम वैकेंट सीट हो, यही मोटो है अभी वेबजी का। और आगे चलो पढ़ते हैं। यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि every year WBJEE counselling stretches over 4 rounds, often leading to seats staying vacant. The government has initiated the change, changes to lessen the problem of empty seats and expect more candidate to remain in Bengal. The final decision may be taken in the next few weeks as the WBJEE result likely to be published in August, said an official. तो वही बोला गया कि अगस्त में होगा और इसका कुछ ही दिन में इसका पूरा पूरी क्लियर नोटिफिकेशन आ जाएगा। बट यहाँ ये है कि जो decentralized counselling होता था ये हटने का चांसेस है, क्योंकि जो decentralized counselling पहले होता था, ठीक है, उसके वजह से क्या होता है, सिर्फ गवर्नमेंट को मिलता है, गवर्नमेंट में बच्चे जाते थे और जो बच्चे छूट जाते थे वो फट से प्राइवेट कर लेते थे, बहुत को पता नहीं चलता था, बहुत कुछ होता था, इसका अच्छा रैंक नहीं है, वो सारे प्राइवेट में जाते थे। हो सकता अगर ये ये ना हो कि इसी में ही काम होता तो ये कराने का ज़रूरत नहीं पड़ता। इसलिए चाहती है गवर्नमेंट की जल्दी से जल्दी फिलअप हो जाए कि decentralized counselling करने का ज़रूरत ही ना पड़े, बस यही है, इसीलिए ये हट सकता है क्योंकि पहले ही फिल हो जाएगा। ये सिस्टम कुछ ऐसा करना चाहती है, इससे रिगार्डिंग काउंसलिंग में कुछ चेंजेस आ सकता है, ये स्टेटमेंट भी बता रहा है वहाँ का, और यही है। तो कि आपको क्लियर हो गया होगा कि आखिर ये स्टेटमेंट क्या कहना चाहते हैं। देखो शुरुआत में मुझे भी बहुत कंफ्यूज था, ये स्टेटमेंट पढ़ के मैंने कंफ्यूज, मैं खुद कंफ्यूज हो गया। उसके बाद मैंने अच्छा से देखा पढ़ा, तब समझा कि ओ कहने का मतलब ये है कि अगर किसी को मिला तो वो अपग्रेड पहले जो करते थे वो दोनों सीट कैप्चर करते थे, आगे जो मिलने वाला वो भी और पीछे का वो भी, जब तक ये मिलेगा नहीं तब तक ये छूटेगा नहीं।
ठीक, ये तो कैप्चर्ड है, बट अभी आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि या तो आपको ये लेना है या तो ये छोड़ देना है, ठीक है। तो कैप्चर वाला सीन हट जाएगा। इससे क्या होगा, जो वैकेंसीज है फर्स्ट ही राउंड में वैकेंसीज बढ़ जाएगा, बहुत बहुत सारे छूट जाएंगे जो उनको नहीं लेना है, या जिसको लेना है वो तो सही है, चलो अपनी जगह है, और जिनको मिल गया वो साइड हट गया। अब सेकंड राउंड में जो जो फ्रेशर है वो आएंगे, तो ऐसे क्या है, लो रैंक वाला का भी चांसेस है अच्छा अच्छा कॉलेज मिलने का, ठीक है, डिपेंड करता है काउंसलिंग पे। तो कुछ ही वीक के बाद ये क्लियर हो जाएगा पूरा सिनेरियो अच्छा से। सो चैनल को सब्सक्राइब करके रहोगे इसीलिए अपडेट्स पाने के लिए, और ऐसे ही अपडेट्स मिलता रहता है। और यार टॉप टेन एन आई टीज़ का आपने नहीं देखा है तो देख लो यार, टॉप टेन एन आई टीज़ का इतना अच्छा से मैंने बनाया है, twenty twenty N I F ranking पे बेस्ड करके मैंने बनाया है, देखो जाकर, ठीक है, देखो अच्छा वीडियो है, टॉप टेन एन आई टीज़ का पूरा इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगा जिन्हें चाहिए, जो इंटरेस्टेड है। सो आज के लिए बस इतना ही गाइस, और चैनल को सब्सक्राइब करना नया आए हो तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।